बोलिए सद्गुरु देव की जय। परम वंदनीय श्री साहेब जी, पूजनीय संत समाज, सदगुरु श्री पूरण साहेब जी ने कहा है, अहो मोह महिमा प्रबल सबको करत बेहाल, ज्ञान हरे संपत्ति हरे प्राण हरे तत्काल। साहेब कहते हैं कि ये मोह की महिमा बड़ी प्रबल है, ये क्षण ही में सब कुछ हमारा लूट लेता है। ज्ञान, संपत्ति और प्राण भी। इसलिए इस महाविनाशकारी मोह का त्याग करना ही उचित है। इससे किसी का फायदा नहीं होता है। मन जलता है, संबंध खराब होते हैं, इंद्रियों में चंचलता आ जाती है और संस्कार गलत हो जाते हैं। सब प्रकार से दोष उत्पन्न होता है। जहाँ कहीं भी हम मोह करते हैं, शुरू में थोड़ा अच्छा लग सकता है, लेकिन परिणाम पूरा विनाशकारी होता है। जैसे आग से कभी कोई शीतलता का अनुभव नहीं कर सकता, ऐसे मोह ही नहीं, कोई भी मनोविकार हो, उससे कभी भी कोई व्यक्ति शांति का अनुभव नहीं कर सकता। मोह के कारण ही आदमी अपने जीवन में सारे दुख बुला लेता है, सारे दुष्कर्म आ जाते हैं और उसका समय बर्बाद होता है, मन की व्यथा बढ़ जाती है, संबंध सारे खराब हो जाते हैं। अपने जो निकट से निकट प्यारे लोगों के जो भी संबंध हैं वे भी खराब हो जाते हैं। मोह करने के कारण ही महाराज श्री दशरथ जी का प्राण गया। कैकेयी में इतना मोह था कि उनको वरदान दे, दे डाले, लेकिन जब उन्होंने वर मांग लिया, श्री राम का चौदह वर्ष का वनवास, भरत के लिए राजगद्दी, उधर कैकेयी में मोह, इधर श्री राम में मोह, और ये मोह ही अब उनको विचलित कर दिया।
और उनका प्राणांत हो गया। moh Ke Karan ही Ravan Sita का अपहरण किया, उनके रूप सौंदर्य को देख करके लुभा गया और कहाँ से चला, कहाँ लंका समुद्र पार करना और फिर दंडकारण्य क्षेत्र में आना, उनकी कुटिया कहाँ, उस जंगली क्षेत्र में श्री राम का पता लगाना कहाँ वे हैं, और ये समय का पता लगाना कि कब वे कुटिया में नहीं रहेंगे, कितना बड़ा वो ये सब कर्म कांड किया ये moh Ke Karan. और सीता का हरण किया और अंततः पूरी लंका के और अपने परिजनों के, स्वयं के विनाश का कारण बना। moh Ke Karan राजा jaychand की लड़की sanyogita के प्रति Prithviraj Chauhan आसक्त हुए, जबकि Prithviraj Chauhan के मामा जी थे jaychand जी और मामा की बेटी थी sanyogita, लेकिन मोह हो गया और इस मोह ने महायुद्ध करवाया और विनाश करवाया। ये मोह है। इसी तरह कीचक Sairendri से मोह किए और अपने जीवन से हाथ धो बैठा। महाराज मच्छंदरनाथ जी जो एक महान योगी थे, योगी गोरखनाथ जी के गुरुदेव थे वे, लेकिन अब उनकी बुद्धि कुछ विपरीत हो गई। मोह का मतलब ही है विपरीत बुद्धि, और विपरीत बुद्धि हुई, सिंगल की रानियों में आसक्त हो गए। अब कहाँ जंगल में रह कर के ध्यान साधना करने वाले, अब वो जाकर के रनिवास में रानियों का ध्यान करने लगे और अपनी योग साधना को चौपट कर बैठे। लेकिन उनकी विशेषता रही कि गोरखनाथ जी उनको जगाए जा करके बाहर से ही, जाग मच्छंदर गोरख आया, और भीतर से ही उनका वैराग फिर जगने लगा। सुने वाणी कि कोई मेरा साधक है, शिष्य है, और उनके अंदर पुनः वैराग जगने लगा और वे सब छोड़ छाड़ करके बाहर निकल आए। दोनों की विशेषता, गुरु और शिष्य दोनों की विशेषता, गोरखनाथ जी अपने गुरु से घृणा नहीं किए कि अरे वो गिर गए हैं अपने पद से, अब छोड़ो उनको। और मच्छंदरनाथ जी ये दिखावा नहीं किए कि अरे मेरी इंद्रियां चाहे जहां जाएं और मेरे अंदर तो वही योग साधना भरी हुई है और मेरा कोई बिगाड़ नहीं हो सकता है, ये ढोंग नहीं किए।
और दोनों फिर पुनः जग गए और अपनी साधना में फिर लग गए। इसलिए इस मोह का त्याग होना चाहिए। घर परिवार में जहाँ जो मोह करता है, चाहे पत्नी से, चाहे बेटे से या किसी से, अब मोह करेंगे तो उसके परिणाम में बहुत प्रकार का अनर्थ हमसे होगा। एक बूढ़े सज्जन थे, वो उनकी उम्र करीब करीब नब्बे बरस की हो गई थी। उनकी पत्नी थी, वह भी अस्सी पचासी साल की थी। लेकिन बूढ़े बाबा इस उम्र में भी अपनी वृद्धा पत्नी से इतना मोह करते थे कि चुपके से घर से अनाज लेकर के दुकान जाएं और वहाँ से मिठाई खरीद करके लावें। गांव का माहौल था, मिठाई अथवा और कोई भी चीज़, टाफी वॉफी ही खरीद करके लावें और अपनी पत्नी को खिलावें, और वो खा लें, उनको नुकसान करे, वो बीमार हो जाएं। तो ये मोह में ऐसा होता है। बेटे से मोह करता है कोई व्यक्ति तो अब बेटे के लिए रात दिन चिंता बनी रहती है। उसको घर से, दुकान से, चीज़ों से, रुपए से, ज़मीन से हम संपन्न बनावें। अब उसको संपन्न बनाने के लिए भाई भतीजों का हक मारेंगे, ऑफिस में गमन गबन करेंगे, जहाँ रहेंगे वहीं कुछ गड़बड़ी करेंगे। क्यों? क्योंकि बेटे को संपन्न बनाना है। ये मोह ना होता तो संपन्न बनाने की वितृष्णा न मन में जगती और पाप ना करते। और फिर ऐसा नहीं था कि बेटा भूखों मर जाता, ऐसा ना होता। ये मोह से ही और सारे दुर्गुण, काम भी, लोभ भी, क्रोध भी, ये सब मोह से ही उत्पन्न होते हैं। जहाँ मोह किए वहाँ से उपेक्षा होगी, और जब उपेक्षा होगी तो हमें लगेगा कि देखो हम इससे इतना प्रेम कर रहे हैं और ये हम हमसे हमारी उपेक्षा कर रहे हैं, तो हमें क्रोध उत्पन्न होगा और फिर बैर बनाएंगे। मोह और बैर दोनों जुड़वे भाई हैं। जहाँ राग होगा वहाँ द्वेष होगा, और राग द्वेष यम जाल है, तही बस जीव बेहाल, ताही जीत गुरु बुद्धि लय सुखिया साधु सुचाल। इसलिए इस विनाशकारी मोह का त्याग होना चाहिए। एक गांव की घटना है। एक ठाकुर जी थे, वो थोड़ा दबंग व्यक्ति थे। गांव की एक दुकान में गए कुछ थोड़ा सा सामान लेने के लिए। सेठ जी की बहू दुकान में थी, सामान लिए, उन्होंने दिया, लेकिन बहू के रूप को देख करके ठाकुर जी मोहित हो गए और अपने मन की बात कह बैठे। अब वो दबंग व्यक्ति थे, वह स्त्री अगर कह सीधा इनकार कर देती तो ये पता नहीं क्या करते, बलात् भी कुछ कर सकते थे, हमला भी कर सकते थे सेठ जी पर भी।
तो बहू समझदार थी, उसने युक्ति से काम लिया। उसने कहा कि ठाकुर साहब, आज उचित समय नहीं है, कल आप शाम को चार बजे आइए, वो उचित समय रहेगा। ठाकुर जी ने कहा कि कोई बात नहीं, ठीक है। चले गए। अब उनका एक एक मिनट एक एक वर्ष की भांति बीतने लगा। बड़ी प्रतीक्षा इंतजार के बाद दूसरे दिन वे शाम को चार बजे फिर पहुंचे। अब की बार वो सेठ जी की बहू ठाकुर जी के स्वागत के लिए शरबत बना करके रखी थी। एक ट्रे में पांच गिलास तैयार करके रखी और पांच प्रकार का शरबत, एक में सफ़ेद, एक में हरा, एक में लाल, एक में काला और एक में नीला, छोटा छोटा गिलास, और सब ठाकुर जी की तरफ स्वागत में दे दिया। ठाकुर साहब इसको लीजिए आप। वो पिए, एक एक गिलास करके पीने लगे। रंग सबका अलग अलग, लेकिन पिए तो सबका स्वाद वही। तो थोड़ी सी निराशा व्यक्त करते हुए ठाकुर ने कहा कि तुम पांच प्रकार का शरबत बनाई हो, लेकिन स्वाद तो सब में वही है, कोई फर्क नहीं लगता है। तब उस देवी ने कहा कि ठाकुर साहब, ऐसे ही तो संसार है, ये रंग का ही फर्क है। तुम मेरे रूप में आकर्षित हो गए हो, मुझ में कोई दूसरी चीज थोड़े है। अरे स्त्री ही हूं और मुझ जैसी स्त्रियां तुम्हारे घर में भी तो हैं, उनमें तुम्हारा जी नहीं भरा, यहां दौड़े चले आए हो, यहां कुछ अलग मिल जाएगा। और जब इस प्रकार से वो समझाई और फटकारी थोड़ा, उनका मुंह धुआं हो गया, लज्जित हो गए और दबे पांव वहां से खिसक गए। तो ये मोह के कारण आदमी न जाने क्या क्या कुकर्म करने लगता है। इसलिए इस विनाशकारी मोह का त्याग ही करना चाहिए। इसीलिए जो साधक होते हैं, जो परमार्थ पथ में आगे बढ़ने वाले होते हैं, वो तो मोह को शत्रु के समान देखते हैं। कुपित सिंहनी ज्यों जरा, ऐसे मानते हैं। जैसे सिंहनी किसी व्यक्ति को चीर फाड़ कर खाने के लिए दौड़ती है, ऐसे ये हमारे परमार्थ को नष्ट करने के लिए मोह सिंहनी की तरह है। इसलिए हम सब लोग मोह से ऊपर उठें। मोह से लाभ कुछ नहीं है, हानि केवल हानि है। और लाभ, मोह को फिर दूसरे शब्द में कहें कि जहां लाभ हो सकता है तो वह प्रेम है। धातु दोनों एक हैं, लेकिन भावनाओं के अंतर हो जाने से एक दूषित और एक पवित्र होता है। प्रेम पवित्र होता है और मोह दूषित होता है। लेकिन भावनाओं का अंतर होने से एक को मोह और एक को प्रेम कहा जाता है।
प्रेम में पवित्रता होती है, प्रसन्नता होती है, सार्वभौमिकता होती है। प्रेम में हम जिससे प्रेम करते हैं, अपने माता पिता से या अपने गुरुजनों से, अपने गुरु भाइयों से, अपने मित्रों से, तो जिससे भी प्रेम करते हैं तो हमारा मन होता है कि इनसे सब लोग प्रेम करें, हमारे गुरुदेव से सब लोग प्रेम करें, सब लोग इनकी बातें सुने, इनके पास बैठें और अपने जीवन को सुखी बनावें। हमारे माता पिता से सब लोग प्रेम करें, मित्रों से सब लोग प्रेम करें। तो ये मोह प्रेम में व्यापकता होती है और मोह में संकुचितता होती है। हम जिससे मोह करते हैं, जिस व्यक्ति से, जिस नर या नारी से, तो कोई नहीं चाहेगा कि इससे कोई दूसरा भी प्रेम मोह करे। अगर कोई मोह करने लगता है तो हम उसके बैरी बन जाते हैं, उसको मिटाने के लिए सोच लेते हैं। इसलिए ये मोह ना हमारे मन में शांति आने देता है ना दूसरे के मन में, और तमाम बैर विरोध, लड़ाई झगड़ा, आसक्ति, अहंकार, तृष्णा, लोभ का कारण बनता है। इसलिए इस मोह का त्याग करके मन में पवित्र प्रेम उत्पन्न करें और सद्गुरु संतों के प्रति श्रद्धा भक्ति उत्पन्न करके अपने जीवन को पवित्र बनावें और पूरी तरह से सारे संसार से वितृष्णा हो जाए, शरीर से भी मोह मिट जाए। अपने शरीर को बनाए रखने का मोह होता है और इसको चाह करके भी कोई बनाए नहीं रख सकता, तो मोह करने से क्या फ़ायदा। इसलिए इस शरीर का मोह भी त्याग करें और अंततः मोह करना ही है तो अपने स्वरूप से मोह करें, जो मोह नहीं बल्कि परम प्रिय, परमानंद और परम शांति का कारण बन जाएगा। स्वरूप से प्रेम, इसी को मोह भी कह सकते हैं। सदगुरु विशाल देव और स्वामी शंकराचार्य जी दोनों ने कहा है इस भाव में कि जैसे संसार से, कुटुंब से हमारी प्रीति है, वैसे अपने सदगुरु से और अपने स्वरूप से प्रीति हो जाए तो जीव का कल्याण ही हो जाए। इसलिए बाहर की प्रीति हटा करके हमें अपने पवित्र गुरुजनों में जोड़ना चाहिए मन को, और अंततः अपने स्वरूप में, क्योंकि स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरिति विधीयते। स्वरूप का अनुसंधान ही भक्ति है और यही मुक्ति का कारण है। बस अपनी बातें यहीं पर अब समाप्त करते हैं। बोलिए सद्गुरुदेव की जय। और अब परम पूज्य श्री साहेब जी से निवेदन है कि अंतिम में आप अपने आशीर्वचन देने की कृपा करें।